नवस्कार आप देख रहे हैं पोल्ट्सकाय मैं हूँ आपके साथ पूजावर्शिष्ट आपने कभी न कभी किसी को यह कहते हुई जरूर सुना होगा कि फला व्यक्ति की नाबी खिसकते हैं नाबी खिसकने को कुछ लोग गोला खिसक जाना भी कहते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर यह समस्या है क्या शरीर में नाबी खिसकने के बाद कौन से लक्षण दिखाई देते हैं दरसल नाबी यानि नाड़ी जब अपने स्थान से उपर या नीचे की तरफ चली जाती है तो उस इस्तिदी को नाबी खिसक ना कहते हैं विडियो में हम आपको इनी लक्षणों के बारे में बताने जा रहे हैं नाबी खिसकने के लक्षण नाबी खिसकने पर मरीज को पेट में गंभीर दर्द, उल्टी, मतली और दस्त जैसे समस्याइं होती है हर व्यक्ति में इस समस्या की लक्षण अलग-अलग हो सकते हैं नाबी खिसकने की समस्या जादतर महिलाओं में देखी जाती है लेकिन पुरुष भी इस परिशाने का शेकार हो सकते हैं पेट में गंभीर दर्द, पाचन में दिक्कत, उल्टी और दस्त की समस्या, घबराहट और जी मिचलाना, महिलाओं में पीरिड्स में देरी, पेट और कमर की मास पेशियों में एढ़न नाभी खिसकने की समस्या में दिखने वाले लक्षण आमतोर पर सामाने समस्याओं में दिखने वाले लक्षण जैसे ही होते हैं इसलिए अकसर लोग नाभी खिसकने का पता असाने से नहीं लगा पाते नाभी खिसकने का पता लगाने के लिए आप ये तरीके अपना सकते हैं सबसे पहले आप पीट के बल समतल जगा पर लेड़ जाएं और हाथ पैर सामाने रखें अब किसी धागे या रसी की सहायता से नाभी से लेकर पैर के अंगूठे की दूरी कमाप करें इसके बाद दूसरे पैर के अंगूठे और नाभी की दूरी चेक करें अगर दोनों पैरों के अंगूठे की दूरी में अंतर है तो इसका मतलब कि आपकी नाभी खिसक गई है दूसरा तरीका ये है कि आप सबसे पहले पीच के बल लेटे और हाथ के अगूठे की सहायता से नाभी को दमाएं इस जोरान अगर आपको नाभी में धड़कन महसूस होती है तो आपकी नाभी सही है और धड़कन ना होना नाभी किसकने का संकेत है तो यही कुछ तरीके हैं जिनसे आप अपने नाभी किसकना चेक कर सकते हैं फिलालेज जानकारियों में इतना ही ऐसी वीडियो के लिए चानल बोल्ड स्काई सब्सक्राइब करें